देखे गौतम जी एक देश में सबके लिए एक जैसा कानून होना चाहिए और यह हमने नहीं कहा इस देश के सर्वोचनेल ने भी बार-बार कहता है कि यूनिवर्सल सिविल कोड लेकर आईए सबके लिए एक जैसा कानून होना चाहिए और यह सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं कि इतना अच्छा कानून है तो अभी उसका ड्राफ्ट बन रहा है ड्राफ्ट जब आ जाएगा तो सब की समझ में आ जाएगा कि बहुत अच्छा यूनिवरसल सिविल कोड आ रहा है जिस सबके लिए समान रूप से लागो होगा किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होने वाल आज मोदी सरकार की जो गरीब कल्यान की योजनाएं उनका लाफ सिर्फ एक वर्क को मिल रहा है अगर आज सब को 13 क्रोड महिलाओं को गैस का कनेक्शन दिया है तो उसमें क्या हमारी मुस्लिम बेहने नहीं है आज 80 क्रोड लोगों को मुफ्त में 5 किलो अनाज दिया जा रह है आप बताईए हर घर में नल और नल में जल 11 क्रोड से जादा घरों में 12 क्रोड से जादा घरों में अब तक 9 साल में कनेक्शन देगे हैं क्या उसमें मुस्लिम परिवारों को छोड़ दिया गया है पांच लाग तक का साल में मुफ्त इलाज मोदी जी ने दुनिया की सब का विकास और सब का विश्वास इस दे को लेके मोदी सरकार काम कर रही है किसी के साथ कोई भेजबाव नहीं है और यह मोदी सरकार की 9 साल की गरीब कल्यान की योजनाओं ने यह बता भी दिया है अब तक ड्राफ्ट आ जाएगा कुछ प्लानिंग इसको ले कर दो अभी अ